तो एक को छोड़ के जब हम अनेकों में निष्ठा रखते हैं तब वो अनेक हमें एक दिन अकेला छोड़ देते हैं। सुबह से लेकर रात तक आप किसी के लिए कितना ही मर लो, आखिर आपको ये सुनने को मिलेगा कि क्या किया तूने मेरे लिए। तो ये आपको अक्सर सुनने और जानने को मिलता होगा कि आप एक परमात्मा को छोड़कर अनेकों को राजी करने का यत्न कर लो, तभी भी आपको एक व्यक्ति राजी नहीं मिलेगा। एक के प्रति निष्ठा अनंत अनंत ब्रह्मांडों को हिलाने की ताकत रखती है। हमारी निष्ठा क्या हुई? बट गई। पुत्रों में, परिवार में, धन में, लोभ में, भोग में, हमारे अहंकार में इसकी पूर्ति होनी चाहिए, ये ऐसा होना चाहिए। तो हमारी एक के प्रति निष्ठा तो वहीं की वहीं रह गई, पर अनेक के प्रति निष्ठा हो गई। और ये ध्यान रहे कि जिन अनेकों के प्रति हमारी निष्ठा है, उन्होंने कभी भी आपसे निभाने का वादा नहीं किया है। पत्नी ने, पुत्र ने, परिवार ने, नातों ने, रिश्ते ने, धन ने, अहंकार ने आपके साथ निभाने का वादा नहीं किया है। मतलब अगर आप एक के अलावा अनेकों में निष्ठा रखते, वो अनेक आपको अकेला छोड़ देंगे एक दिन, क्योंकि यहाँ पर किसी चीज की no guarantee, no warranty, no guarantee, no warranty, न गारंटी है न वारंटी। कोई रिश्ता कितने साल कब तक चलेगा इसकी वारंटी नहीं है। आपका शरीर कितने पल टिकेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो एक को छोड़ के जब हम अनेकों में निष्ठा रखते हैं तब वो अनेक हमें एक दिन अकेला छोड़ देते हैं। और जब आप बहुतों को छोड़कर एक में निष्ठा रखते हैं तो आप देखोगे सभी आपके पद चिन्हों पर चलने को तैयार होते हैं। ये सिद्धांत है, ये सिद्धांत है। इसलिए आपके प्रत्येक कर्म में आपका लक्ष्य, आपका इष्ट होना चाहिए। जब वो हो, कर्म करने की मनाही नहीं है। सो जाओ, कर्म छोड़ के सो जाओ। आलस और प्रमादी को परमात्मा नहीं मिलते। चोर को मिल सकते, डाकू को मिल सकते, पर प्रमादी को नहीं मिल सकते। एक में निष्ठा रखो। एक में निष्ठा रखकर अगर समस्त जगत से व्यवहार करते हो तब आप उस एक की प्रसन्नता पाते हो, और जब उस एक की प्रसन्नता पाते हो तो सभी आप पर प्रसन्न मिलेंगे। और जब एक को छोड़कर अनेकों को खुश करने की कोशिश करोगे तो एक भी खुश नहीं मिलेगा।
ये समाज का, संसार का धर्म है। सुबह से लेकर रात तक आप किसी के लिए कितना ही मर लो, आखिर आपको ये सुनने को मिलेगा कि क्या किया तूने मेरे लिए, क्या किया, क्या गिनवा तो सही, क्या किया, ऐसा तो क्या कोई जो तू अपने आप को ये समझता है मैंने ये किया ये किया, मुझे तो कुछ भी याद नहीं है, किया क्या आखिर। तो ये आपको अक्सर सुनने और जानने को मिलता होगा कि आप एक परमात्मा को छोड़कर अनेकों को राजी करने का यत्न कर लो, तभी भी आपको एक व्यक्ति राजी नहीं मिलेगा। अनुभव है आपको, अच्छे से है। जो बेचारे संसार में रहते हैं उनको तो बहुत अच्छे से होगा, जो आश्रमों में रहते हैं उन्होंने देखा नहीं, उनको अभी लगता है कि शायद सब हाथ में मिलता होगा, धोखा कहीं भी नहीं मिलता है। अनेकों को छोड़कर अगर एक को राजी करने का यत्न किया तो कोई नाराज नहीं मिलेगा। ये सिद्धांत है। एक साधे सब सधे, सब साधे सब जाए। एक को साधने मात्र से सब सध जाता है। सबको साधने जाओ, सब नहीं समझे, समझ गए ना। इसीलिए निष्ठा होनी चाहिए एक के लिए, उसके लिए चाहे जो कुछ भी करना पड़े करना चाहिए। एक साथ आप संसार के अनेक लोगों को खुश नहीं कर सकते। हुए क्या आपके साथ? आपके घर वाले ही नहीं होते, बहुतों की तो बात छोड़ो, माता पिता भाई बहन चार जन गिनकर हो ना, उसमें दो का मुंह उधर होता है, दो का उधर, एक का उधर तो तीन का उधर होता है। ऐसा है कि नहीं? हर घर में कहानी है, हर घर की। सबको राजी करना छोड़ दो, अपने परमात्मा को राजी करो बस। तब जो शांति आपको प्राप्त होगी, जो मैत्री आपकी उससे होगी, सारे संसार से बढ़कर है। और आप उसकी मैत्री को छोड़कर सबसे हाथ बढ़ाना चाहो, ये भी खुश हो जाए ना वो भी खुश हो जाए, धर्म भी हो जाए तो संसार भी हो जाए तो भगवान भी खुश रहे तो लोग भी खुश रहे, कुछ नहीं होगा। पता चलेगा कुछ सालों बाद आप वहीं के वहीं खड़े हो, शायद उससे भी पीछे। फिर मेहनत करोगे, चलोगे, थक जाओगे। अनेकों को कोई भी एक व्यक्ति खुश नहीं कर सकता, थक जाएगा। एक को तो कर सकता है। अनेकों को कोई एक व्यक्ति खुश नहीं कर सकता है, पर एक को तो किया जा सकता है ना, और वो भी ऐसा जो जल्दी राजी होने वाला हो।
जो जल्दी राजी होने वाला हो। तो अगर आप थोड़ी सी उन्नति करते ना तो आपके गुरु भीतर से आपको प्रसन्नता देते। अगर आप अपने मन को संयत करते हो तो परमात्मा आपके भीतर से शाबाशी देता है। अगर आप अध्यात्म के रास्ते चलते हैं तो आपका चित्त आपको संतोष देता है। उस एक को तो राजी किया जा सकता है, अनेकों को कोई क्या चाहता है, कोई क्या चाहता है, कोई क्या चाहता है, कोई क्या चाहता है, खप जाओगे इसी में, मर जाओगे। है कि ना? है ना? सही है ना? तो अनेकों की निष्ठा को छोड़कर एक में निष्ठ होना चाहिए। एक व्यक्ति हजारों को राजी नहीं कर सकता, पर एक एक को तो राजी कर सकता है ना, है ना? एक को तो राजी किया जा सकता है, और वो भी ऐसा जो तुरंत राजी होने वाला हो। ये संसार तो तुरंत राजी हो ही नहीं सकता। होता है? कितनी मेहनत कर लो, दिन से रात लगा लो, बूढ़े हो जाओ, तभी तूने किया क्या? ये सवाल खड़ा होता है। बच्चे पूछते अपने पापा से कि आपने हमारे लिए क्या किया। पत्नी पूछती है पति से कि आपने मेरे लिए क्या किया। पति पूछता है पत्नी से, तूने अपने कौन से कर्तव्य निभा लिए जो अब अधिकार मांग रही है। सब एक दूसरे पर दोषारोपण ही करते। पर अगर आपने सबके राजी होने की चिंता छोड़कर अगर परमात्मा को राजी कर लिया, सारे आपके पीछे मिलेंगे। मीराबाई चाहती तो मीराबाई राणा को राजी करती, उदा को करती, सास को करती, कहाँ खप जाती। ऐसी कई मीराबाई आई होगी, चली गई होगी। पर मीरा ने क्या किया? एक को राजी करने का यत्न किया तो मीराबाई गाई जाती है। मीराबाई के कारण उदा का नाम है, मीराबाई के कारण राणा का नाम है, नहीं तो ऐसी कई आई होंगी, कई गई होंगी, कौन जानता है। एक में निष्ठा होनी चाहिए। आप संसार को कोई भी हाल में राजी नहीं कर सकते, चाहे कितना ही कर लो, पर परमात्मा को सहज में राजी कर सकते हो। एक स्त्री अगर अनेक पति बना ले, 5, 7, 10, उससे कौन सा पति राजी होगा?
जाना उधर, जिसके पास जाएगी एक ही चीज सुनने को मिलेगी, उधर जाना, वहीं जा, बड़ा प्रिय है ना तेरे को, ठीक है, है ना। ऐसे ही जब हम परमात्मा को छोड़ के अनेकों को पति मान लेते ना, उसको राजी करने के लिए, परमात्मा भी कहते जाना, मार मत्था उधर, यहाँ क्यों आया है, वहीं जाओ। <laughs> और संसार आपको क्या दे देगा फिर? जो खुद ही असुरक्षित है आपकी सुरक्षा क्या कर लेगा? जो खुद ही असुरक्षित है वो आपको सुरक्षा क्या देगा? पर अगर आप अनेकों को छोड़ के एक को राजी करते हो, और अगर आपके ऊपर किसी ने बुरी नजर भी डाल ली, तभी भी वो आपकी सुरक्षा के लिए जहां होगा वहां हाजिर है। होता है ऐसा? होता है। बस वही यहाँ हाल है, जैसा संसार में होता है वैसा ही अध्यात्म में भी है। ऐसे ही हमारी वृत्ति जब एक को छोड़कर अनेकों में लगती है, तब वो जो एक समर्थ है वो हमें भटकने के लिए छोड़ देता है। जाओ भटकते रहो, अच्छा है, मेरी जिम्मेदारी कम हुई। वृत्तियां भटकती रहे तो जा, देख क्या पड़ा है। और अगर आप सब कुछ छोड़कर उस एक के पीछे लगते हैं, उसे अपनी जिम्मेवारी लगती है, और आप अगर कहीं भी अटकते हैं, तब उसकी सूक्ष्म शक्ति, उसका सामर्थ्य आपको प्रतिपल सुरक्षा देता है। ये किसी और का अनुभव हो या ना हो, हमारा तो है, हमारा तो है। तो आप बहुतों को छोड़कर एक को प्रसन्न करने का यत्न करो। आप कहोगे तो फिर हमारा तो विवाह ही नहीं होगा, शादी नहीं होगी, बच्चे ही पैदा नहीं होंगे, हम कुछ काम ही नहीं कर पाएंगे, काम धंधा ही नहीं करेंगे, फिर तो बॉस को राजी कैसे करेंगे? आपको राजी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर वो राजी रहा ना तो आप परिस्थितियां ऐसी खड़ी हो जाएगी, वो राजी मिलेगा आपको। ये बात है, आप राजी करके देखो एक बार। आपके जहाँ कदम रखोगे वहाँ कंकड़ साफ मिलेंगे आपको। अभी तो आप सफाई करके थकते हो, दूसरे और डाल के जाते हैं। हैं? आप थोड़ा साफ करते हो, चार जन और डाल के जाते हैं, ले करता रह रहे तू, क्योंकि विघ्न संतोषी संसार में तो होते ही है, ये तो स्वभाव है। तो आप साफ करो, चार जन और डाल के जाएंगे, फिर साफ करो और डाल के जाएंगे। सब छोड़ दो, कब तक सफाई करते रहोगे? यहाँ की कर लो, बस एक को राजी कर लो, उसको जिम्मा सौंपो, वो अच्छा अभियान कर सकता है सफाई का, सबका सफाया कर देगा।
एक में निष्ठा होनी चाहिए। उस एक के होकर सब कुछ करो, जहां भी रहोगे निश्चिंत रहोगे, निर्भीक रहोगे, शांत रहोगे, प्रसन्नचित्त रहोगे। एक को छोड़कर अनेक के होगे तो भयभीत रहोगे, चिंतित रहोगे, बेचैन रहोगे, परेशान होगे और हाथ में आएगा ठेंगा, वो भी उल्टा, सीधा भी नहीं और एक भी नहीं। जितनी जितने लोगों में मन लगाया होगा उतने उतने ठेंगे उल्टे वाले। निष्ठा होनी चाहिए। आप गुरु को मानते हैं तो गुरु में निष्ठा हो, भगवान को मानते हैं तो भगवान में निष्ठा हो। जिस भी किसी इष्ट को आप, जिस भी किसी ऐसे साकार को आप इष्ट मानते हैं, उसमें निष्ठा जरूर होनी चाहिए। भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो गया, उस समय वहां से बहुत लोग अपना जमीन जायदाद धन वैभव सब छोड़कर यहाँ आए। उस समय की बात है। किसी एक व्यक्ति ने किसी संत के सत्संग में हर रोज जाने का नियम लिया। कुछ चर्चा चल रही थी तो एक बहुत बड़ा सेठ आया। उसने स्वामी जी से कहा, महाराज दया करिए, बड़ा परेशान हूँ। क्यों परेशान क्यों है? बेटे कहने में नहीं है, बीवी चल बसी है, बीपी हाई रहता है, डायबिटीज भी हो गया है, और अभी एक फैक्ट्री के लिए कहीं जगह ली है, वो जगह भी अपने नाम नहीं हो रही, बड़ा परेशान हूँ, रात को नींद नहीं आती है, बहुत दिक्कत है, बहुत परेशानी है शरीर में। अखंडानंद जी ने, महाराज जी ने, बैठो। एक दूसरा व्यक्ति था, उसको बुलाया, बोले तुम हर रोज आते हो सत्संग में, जब जब मैं यहाँ आता हूँ। बोले जी क्या करते हो तुम? तो जोर से हंसा, बोले करने को तो कुछ नहीं करता हूँ, वैसे बहुत कुछ करता हूँ। जब से भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ और इतने वर्ष हो गए उसको, जहां धंधा करता हूँ वहां घाटा होता है, जिसमें हाथ डालता हूँ खर्चा सिर पे पड़ता है, जहां धंधा करता हूं वहां घाटा होता है। तो अखंडानंद जी ने कहा कि सच में मुसीबत में तो तू है, मतलब वो तो लहर में है, उसको फैक्ट्री है, अब दूसरी की जगह नहीं मिल रहा है, उसकी चिंता है उसको, तो वास्तव में तो तेरे को बहुत दिक्कत है। तो उसने कहा नहीं महाराज मेरे को दिक्कत नहीं है। बोले कैसे? बोले मुझे खुशी है कि परमात्मा मुझे पहचानते हैं।
कैसे? बोले इतने सारे लोगों में मुझे ठीक से पहचान लिया तो दुनिया के किसी भी कोने में व्यापार करता हूं तो मुझे ही घाटा होता है। हाँ? दुनिया के किसी कोने में व्यापार करने जाता हूं तो घाटा मुझे होता है। वो मुझे जानता है, इसीलिए ना ये कहना चाह रहा है कि नलायक, दाल रोटी तो दिए, अब तो मेरा bhajan कर, बहुत नहीं हो गया। ऐसा कहते वो रोने लग गया कि मुझे इस बात की खुशी है कि परमात्मा मुझे पहचानते हैं, इतने लाखों लोगों में मैं कहीं व्यापार करता हूं और मुझे घाटा होता है, मुझे जानता होगा तभी ना। अखंडानंद जी ने बोला कि सबसे बड़ा सेठ तो तू है, वो तो कंगाल है। हकीकत है। तो यदि आपकी एक में निष्ठा होगी तो विकट से विकट परिस्थितियां भी आपको विक्षिप्त नहीं कर सकती।